पहली सुर्खी बनी कांग्रेस से हुई एक और रवानगी से असम से कांग्रेस का बड़ा चेहरा और कांग्रेस की महिला मोर्चा की राष्ट्रीय अध्यक्ष sushmita dev ने पार्टी छोड़ दी है। इससे पहले ये बात चलती कि क्या वो भी ज्योतिरादित्य सिंधिया और जितिन प्रसाद की तरह भाजपा में जा रही हैं। खबर आ गई कि सुष्मिता अभिषेक बनर्जी और डेरेक ओब्रायन से जाकर मिली हैं। इससे साफ हुआ कि सुष्मिता Trinamool Congress में जाएंगी। आजकल सियासत ट्विटर पर ज्यादा होती है, तो सुष्मिता से जुड़ा अपडेट और उसका संकेत भी ट्विटर पर ही पहले मिला। sushmita dev ने सबसे पहले अपने ट्विटर बायो में कांग्रेस सदस्य के आगे पूर्व लगाया, फिर अध्यक्ष के आगे पूर्व ऑल इंडिया Mahila Congress की, और इसके बाद उनका इस्तीफा सोशल मीडिया पर तैरने लगा। अपने इस्तीफे में उन्होंने पार्टी छोड़ने का कोई कारण नहीं बताया, बस ये कहा कि उनके जीवन में पब्लिक सर्विस से जुड़ा एक नया अध्याय शुरू हो रहा है। हमने आपको बताया इस नए अध्याय का नाम Trinamool Congress है। अब आते हैं इस्तीफे की वजह पर। सुष्मिता चौथी पीढ़ी की कांग्रेस नेता थी। उनके पिता santosh mohan dev असम कांग्रेस में कद्दावर बंगाली चेहरा थे। सिलचर असम में बराक घाटी की सांस्कृतिक राजधानी है, इलाके का सबसे बड़ा शहर। ये एक वक्त santosh mohan dev का गढ़ हुआ करता था और यहीं से सुष्मिता भी सांसद रह चुकी हैं। आज की तारीख में भी वो बराक घाटी में कांग्रेस का सबसे बड़ा चेहरा थी। जब तक असम में सरकार और पार्टी दिवंगत कांग्रेस नेता तरुण गोगोई के पास थी, तब तक सब कुछ ठीक दिख रहा था। लेकिन उनके जाने के बाद पार्टी जब 2021 के विधानसभा चुनाव में उतरी तो भयंकर खेमेबाजी नजर आई। तरुण गोगोई के बेटे गौरव गोगोई एक तरफ थे, दूसरी तरफ पूर्व सीएम हितेश्वर सैकिया के बेटे देवव्रत सैकिया थे। तब के कांग्रेस अध्यक्ष रिपुन बोरा एक तीसरा खेमा बना रहे थे। इन सब के बीच टिकट वितरण में सुष्मिता को मान नहीं मिला और फिर कांग्रेस ने जिस तरह बदरुद्दीन अजमल की पार्टी एआईयूडीएफ से साझेदारी की, उसे लेकर भी सुष्मिता नाराज थी, क्योंकि कांग्रेस और एआईयूडीएफ के साथ लड़ने का मतलब था कि बराक घाटी के मुस्लिम बहुल इलाकों में सुष्मिता को अपनी राजनीतिक कुर्बानी देनी पड़ती। सूत्रों के मुताबिक इसी के चलते फरवरी 2021 में सुष्मिता उस बैठक से बाहर निकल आई थी जिसमें कैंडिडेट्स का चुनाव हो रहा था। तब भी खबरें चली थी कि वो पार्टी छोड़ देंगी, लेकिन तब विवाद किसी तरह शांत हो गया था। कांग्रेस सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी सीएए के खिलाफ रही है। इसे लेकर भी sushmita dev सहज नहीं थी, क्योंकि बराक घाटी के बांग्ला हिंदू इस कानून के समर्थन में है। तो सुष्मिता के जाने की भूमिका कई दिन से बन रही थी। वो तृणमूल में जाकर क्या करेंगी, ये भी कोई राज नहीं है। सुष्मिता के पिता संतोष 7 बार सांसद रहे, 5 बार सिलचर से और 2 बार Tripura से। Trinamool Congress Tripura की बांग्ला आबादी को रिझाने में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती और फिर सुष्मिता का अपने इलाके में, जो उनका बांग्ला बहुल इलाका है, खूब असर भी है। तो पार्टी को Mamata Banerjee की सुष्मिता से खूब उम्मीदें हैं। और रही बात कांग्रेस की, तो उसे जैसे केंद्र में अपने लिए चेहरों की तलाश करनी है या जो चेहरे हैं उनमें स्थायित्व का भाव खोजना है, वैसे ही असम में भी उनकी तलाश लंबी हो गई है, क्योंकि भाजपा के नेता और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्व शर्मा किसी भी उभरते मजबूत नेता को ज्यादा दिन कांग्रेस में रहने नहीं देते और जो कांग्रेस में रह गया वो कांग्रेसियों को ही सुहाता नहीं है, तो उसके जाने की स्थिति बन जाती है। कांग्रेस के लिए ये झटका एक और वजह से है। हाल के मिजोरम असम सीमा विवाद में बराक घाटी सबसे इंपॉर्टेंट थी असम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और हिमंत बिस्व शर्मा ने जिस तरह का स्टैंड लिया उससे उनका और उनकी पार्टी का कद बड़ा हुआ और ऐसे में कांग्रेस को काउंटर करने के लिए अपना चेहरा बचा है ना नैरेटिव। और इस पूरे प्रकरण पर चुटकी भी कांग्रेस के लोग ही ले रहे हैं। कांग्रेस के नेता, जी ट्वेंटी थ्री के सदस्य और चर्चित डिनर पार्टियां करने वाले कपिल सिब्बल, उन्होंने ट्विटर पर क्या लिखा सुनिए। सिब्बल लिखते हैं कि युवा नेता पार्टी छोड़कर जा रहे हैं और हम जैसे बुजुर्ग नेता जो पार्टी को मजबूत करने की कोशिश में हैं कोसे जा रहे हैं, और इन सब के बीच आंख बंद किए हुए पार्टी का काम जैसे चल रहा था चल रहा है।